आप सभी का फेरविट शो ये रिष्टे हैं प्यार के की कहानी में बहुत ही जादा इंट्रोस्टिंग ट्विस्ट और टॉन लेने वाली है मिश्टी अबीर के जिन्दगी जी हाँ एक तरफ तो ऐसा लगता है कि कुहू के बच्चे आ जाने के बाद सब कुछ ठीक होता नजर आएगा लेकिन दूसरे ही पर कुहू मिश्टी को इतनी कडवी बाते सुनाती है कि मानो फिर से जगा वहीं लगती है कि जहां से मिश्टी ने कुहू के साथ सफर किया था शुरू आज भी वह वहीं खड़ी है अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि कैसे कुहू प्रेग्नेंट होगी और उसके अंदर का बेबी उसे किक करेगा जैसे ही कुहू घरवालों को यह बात बताएगी सारे परिवार वाले काफी जादा खोश हो जाएगे जैसे ही मि बेबी के किक को फील करने के लिए बच्चा किक नहीं करेगा जी हां यह कोइंसिडेंस होगा लेकिन कुहू यहां पर मिश्टी को टॉंट मारती आएगी नजरों कहेगी कि सुन बेबी उसको पसंद नहीं करता बेबी उससे जादा अपनी मा को पसंद करता है मिश्टी कुह के मुझे ये बाते सुनकर काफी जादा परिशान हो जाएगी क्योंकि कुहू को भी यही लगता है कि इस बच्चे की असली मा वो ही है मिश्टी नहीं अब एक तरफ तो कुहू 9 महीने तक अपने बेबी को अपने पेट में रखने वाली है और ऐसे में जाहिर है उसका मिश्टी को दे पाएगी और क्या मिश्टी मा का सुक भोग पाएगी यह सब कुछ देखना होगा बहुत इंट्रस्टिंग लेकिन शू की कहानी तो कुछ और ही कह रही है क्योंकि जिस तडिके से मिश्टी और कुहू के बीच में सब कुछ ठीक हुआ था और जैसे कुहू क मोट और उसका मिजाज बदलता नजर आ रहा है उससे मानो शो में बहुत कुछ बड़ा होने वाला है जिसकी शायद हम सब ने इमेजिनेशन भी नहीं की लेकिन जो भी होगा देखना होगा बहुत इंट्रेस्टिंग के आकर इस सरुगेशी का ट्रे कहां पर होता है खत्न